हेलो स्टूडेंट्स, मैं अरविंद कुमार सिंह आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Shivraj maths classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आइए बच्चों, आज हम क्लास नाइन्थ में चैप्टर सेकेंड जो हमारा polynomial चल रहा है बहुपद, उसकी आज EXERCISE 2.4 में क्वेश्चन नंबर चार करेंगे। जो क्वेश्चन नंबर फोर है वो है गुणनखंड कीजिए, फैक्टराइ फैक्टराइज करना है इसको, फैक्टर करना है इसके। तो फैक्टर करने के लिए ये एक आपका टाइप है, ये इसका टाइप होता है x square plus b x plus c. इस टाइप का जब फैक्टर करना हो किसी भी, है ना, polynomial का, तो सबसे पहले ए और सी का गुणा करते हैं, मतलब एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है, गुणांक है वो, और जो अचर पद है उनका गुणा कर लेते हैं। तो आपका यहाँ पे एक्स स्क्वायर गुणांक बारह है और जो अचर पद है एक, इनका गुणा करने पे बारह आ रहा है। अब ये जो दोनों गुणांक आते हैं इनका योगफल ए प्लस सी का जो जोड़ होना चाहिए वो बी के बराबर होना चाहिए। तो बारह और एक तेरह होगा, ए सी से नहीं होगा, दूसरा ए सी ढूंढना पड़ेगा बारह से, तो वो होगा चार तीन बारह, चार और तीन का गुणा बारह आ जाएगा। अब चार में तीन अगर आप जोड़ देते हैं तो चार तीन सात हो जाएगा, जो कि बी के बराबर है, ठीक है ना। तो आपको यहाँ क्या करना था कि बारह एक्स स्क्वायर की जगह बारह एक्स स्क्वायर लिखना था, माइनस की जगह माइनस, सात की जगह यहीं चेंज करना था फोर प्लस थ्री, ठीक है। एक्स की जगह पे एक्स लिखना है, प्लस की जगह प्लस, वन की जगह वन, सब कुछ वही लिखना है, सिर्फ सेवन को चेंज करना था, मिडिल टर्म को स्प्लिट करना था, राइट। अब आप क्या करेंगे कि ट्वेल्व एक्स स्क्वायर को ट्वेल्व एक्स स्क्वायर लिखेंगे, माइनस का फोर में मल्टीप्लाई होगा और एक्स का भी होगा तो माइनस फोर एक्स आ जाएगा, माइनस फोर का थ्री में होगा तो माइनस थ्री एक्स आ जाएगा और प्लस का वन होगा, ठीक है। ब्रैकेट ओपन करने से माइनस हो जाएंगे दोनों चिन्ह, ब्रैकेट के अंदर के सभी संख्याओं का चिन्ह बदल जाता है, ठीक है ना। दोनों प्लस थे इसलिए दोनों माइनस हो गए। अब आप इसमें क्या करेंगे कि कॉमन देखेंगे क्या कॉमन है, तो बारह को आप क्या लिखेंगे, देखिए दो दूनी चार तिहाई बारह, ठीक है, और एक्स स्क्वायर को एक्स इंटू एक्स, ठीक है, माइनस चार एक्स को क्या लिखेंगे, दो दूनी चार और यहाँ एक्स, ठीक है, थ्री एक्स को क्या लिखेंगे, थ्री इंटू एक्स, और वन को क्या लिख सकते हैं, वन, ठीक है ना। इतना ही फैक्टर होगा इनका। अब आप देखिए यहाँ पे टू टू मिल रहा है, दोबारा टू दोबारा टू, फिर एक्स और फिर एक्स मिल गया। तो क्या मिला, दो दूनी चार एक्स, चार एक्स कॉमन लेंगे तो आपका तीन और एक्स बचा है तो तीन एक्स यहाँ बच जाएगा। फिर आप माइनस लगाएंगे ये वाला, और यहाँ पे दो दूनी चार एक्स पूरा कॉमन है तो इसमें कुछ नहीं बचा, कुछ भी नहीं बचा, तो वहाँ एक लिखना है। क्यों एक लिखना है, क्योंकि इसमें एक का गुणा मान सकते हैं आप, ठीक है ना, कि इसमें एक का गुणा है ऑलरेडी है, वो लिखा नहीं जाता, आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि चार इकाई चार है ही है। तो इसमें हम कॉमन लेने का मतलब इसमें भाग लगा लें, चार एक्स में चार एक्स से भाग लगाएं तो चार एक्स एक बार में कटेगा, इसलिए एक बचेगा, ठीक है। अब इन दोनों में देखिए क्या है कि माइनस, अब यहाँ तीन है, यहाँ नहीं, यहाँ एक्स है, यहाँ नहीं, तो कुछ भी नहीं जिसमें वहाँ वन कॉमन है, क्योंकि तीन इंटू एक समझ सकते हैं, एक को एक इंटू एक समझ सकते हैं, तो यहाँ पे आपका तीन बच जाएगा और एक्स बचेगा तीन एक्स, और ये माइनस आप कॉमन लिए इसलिए ये वाला चिन्ह बदल के माइनस हो जाएगा और यहाँ वन बचेगा, ठीक है। अब थ्री एक्स माइनस वन आप देख रहे हैं दोनों ब्रैकेट में सेम चीज़ है, तो इसको ही कॉमन ले लेंगे आप, तो ये आ जाएगा थ्री एक्स माइनस वन, और दूसरे ब्रैकेट में इसके बाहर जो फोर एक्स है वो लिखना है और इसके बाहर जो माइनस वन है वो लिखना है, और ये आपका फाइनल इसका गुणनखंड हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको इसका गुणनखंड करना है। आइए बच्चों अगला क्वेश्चन देखिए, सेकेंड। सेकेंड में भी गुणनखंड करना है। यहाँ भी आप देख रहे हैं कि दो है, एक्स स्क्वायर का गुणांक दो है और अचर पद तीन है, तो पहले दो और तीन का गुणा छः, ठीक है ना। क्या दो और तीन से जोड़ने पे दो तीन से क्या सात आ रहा है, सात आ रहा है, तो दो तीन पाँच आ रहा है, सात तो आ रहा है, सात तो आ नहीं रहा, सात के बराबर है नहीं, तो छः का दूसरा गुणनखंड आप ले लेंगे, छः का ही छः, ठीक है ना, सिक्स इंटू वन, तो सिक्स वन जा सिक्स ही आएगा, लेकिन छः में जब एक जोड़ेंगे तो सात आ जाएगा, बीच का आ जाएगा। तो यहाँ से आप स्प्लिट करेंगे, देखिए कैसे करेंगे, हल लिख लीजिए। टू एक्स स्क्वायर का टू एक्स स्क्वायर लिखेंगे, प्लस सेवन को चेंज करें कैसे, सिक्स प्लस वन, ठीक है, एक्स और प्लस थ्री की जगह थ्री लिखेंगे। अगली लाइन में बराबर लगाइए, दो एक्स स्क्वायर लिखिए, यहाँ प्लस है तो कोई चिन्ह बदलेगा नहीं, पूरा वहीं रहेगा, तो प्लस छः एक्स हो जाएगा और ये प्लस वन एक्स हो जाएगा और प्लस का थ्री, ठीक है। अब देखिए आपका कॉमन देखिए क्या आएगा, तो दो और एक्स, यहाँ पे है दो एक्स, तो यहाँ एक्स स्क्वायर है तो एक एक्स बच जाएगा, क्योंकि यहाँ एक एक यहाँ दो हो गए, ठीक है, दो तो बाहर है ही है। अब यहाँ पे छः एक्स है तो इसको दो गुणा तीन लिखेंगे, दो तीन छः, तो दो बाहर जब लेंगे तो आपका सिर्फ तीन बचेगा और एक्स तो बाहर आ ही जाएगा, क्योंकि छः को दो गुणा तीन आप ऐसे लिख लीजिए, ज़्यादा समझ आने के लिए दो इंटू एक्स इंटू एक्स लिख लीजिए, छः को लिख लीजिए दो इंटू तीन into x plus one into x plus three को भी लिख लीजिए थ्री इंटू वन। अब आप देखिए यहाँ पे दो है, यहाँ भी दो है, ठीक है, यहाँ पे एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो आप दो एक्स कॉमन लीजिए, तो यहाँ एक्स बचा प्लस यहाँ पे क्या बचा, केवल तीन, ठीक है, प्लस। अब यहाँ देखिए आपको वन दिख रहा है, यहाँ भी आपको वन दिख रहा है, तो वन कॉमन लीजिए, तो यहाँ क्या बचा, एक्स बचा, फिर प्लस लगेगा और ये क्या बचा, तीन। तो आपको क्या दिख रहा है कि एक्स प्लस तीन यहाँ और एक्स प्लस तीन यहाँ फिर से कॉमन आ गया, तो आप फिर से एक्स प्लस तीन को जब कॉमन लेंगे तो इसके बाहर जो टू एक्स बचेगा वो लिखिए, इस ब्रैकेट के बाहर जो प्लस वन बचा वो लिखिए, और आपका यही फाइनल गुणनखंड हो जाएगा, ठीक है। आइए बच्चों अगला देखिए थर्ड क्वेश्चन, इसमें लिखा छः एक्स स्क्वायर धन पाँच एक्स माइनस छः, तो आपको फिर यही क्या करना है, एक्स स्क्वायर का गुणांक छः और अचर पद छः, छः का छः में गुणा सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। अब क्या फाइव आ रहा है, सिक्स सिक्स ट्वेल्व आ गया, तो इससे आएगा नहीं, तो दूसरा इसका फैक्टर लेंगे नाइन फोर जा, ठीक है ना, नौ चौके छत्तीस, ठीक है, और नौ में से चार आप माइनस करेंगे तो पाँच आ जाएगा, ठीक है कि नहीं। तो आप इसका सॉल्यूशन देखिए कैसे करेंगे, सिक्स एक्स स्क्वायर लिखेंगे plus five x and minus six. अगली लाइन में क्या होगा, सिक्स एक्स स्क्वायर को six x square plus five को चेंज करेंगे नाइन माइनस फोर, एक्स का एक्स लिखेंगे माइनस सिक्स का सिक्स। अगली लाइन में क्या करेंगे, सिक्स को लिखेंगे टू थ्री जा six into x into x, ठीक है, प्लस नाइन और एक्स का हो जाएगा नाइन एक्स, फिर माइनस फोर एक्स, ठीक है, मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ प्लस है इसलिए कोई साइन चेंज नहीं हो रहा, जो है वही है, और माइनस सिक्स का सिक्स। अगली लाइन में देखिए two into three into x into x plus nine को क्या लिखेंगे, थ्री थ्री जा nine into x, four x को क्या लिखेंगे, टू टू जा फोर इंटू एक्स, सिक्स को क्या लिखेंगे, टू थ्री जा सिक्स। अब देखिए टू थ्री देखिए यहाँ पे थ्री दिख रहा है, यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी एक्स है और यहाँ भी एक्स है, तो आपको थ्री एक्स कॉमन दिख रहा है, क्या दिख रहा है, थ्री एक्स, थ्री और एक्स, तो क्या बचेगा टू और एक्स, ठीक है, प्लस थ्री यहाँ पे केवल बचेगा क्योंकि थ्री और एक्स कॉमन है तो केवल थ्री बचा। फिर देखिए माइनस टू यहाँ भी है, माइनस टू यहाँ भी है, माइनस टू यहाँ भी है, तो आप माइनस टू कॉमन लेंगे तो यहाँ पे टू एक्स बचेगा, ठीक है, और माइनस टू कॉमन लिए तो थ्री बचेगा, तो वो प्लस का थ्री बचेगा क्योंकि माइनस कॉमन है। तो अब आप देखिए क्या हो गया, टू एक्स प्लस थ्री फिर से कॉमन आ गया क्योंकि ये पूरा ब्रैकेट की चीज़ दोनों में कॉमन दिख रही है, टू एक्स प्लस थ्री बाहर लिख लीजिए एक बार, कॉमन आ गई, यहाँ क्या आ गया थ्री एक्स माइनस टू, ठीक है ना। तो इस तरह से फैक्टर इसका हो जाएगा कि पहले ब्रैकेट में टू एक्स प्लस थ्री, दूसरे में थ्री एक्स माइनस टू, इस तरह से आप इसका गुणनखंड कर लेंगे, ठीक है। आइए बच्चों आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर का फोर पार्ट है, three x square minus x minus four. तो आप फिर क्या करेंगे, थ्री इंटू फोर कर लेंगे, थ्री फोर जा ट्वेल्व, बारह आ गया। अब इसमें फोर में से अगर थ्री माइनस कर दीजिए तो वन आ गया, है ना। यहाँ क्या है, कुछ नहीं तो वन है, ठीक है ना। तो काम बन रहा है इसी से, तो सीधे सीधे आप इसका कर लेंगे three x square minus one की जगह लिखेंगे फोर माइनस थ्री, क्योंकि फोर माइनस थ्री क्या वन आ गया। माइनस है तो माइनस रहने दीजिए, टेंशन नहीं लीजिए कि हमें माइनस वन लाना कि प्लस वन लाना, माइनस है तो माइनस लिखिए, वन लाना है आपको, सिर्फ अंक देखिए वन, तो फोर माइनस थ्री करेंगे तो वन आ जाएगा, एक्स का एक्स लिखेंगे, माइनस फोर की जगह फोर। अगली लाइन में लिखेंगे थ्री एक्स स्क्वायर माइनस है तो माइनस का चार एक्स हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस तीन एक्स होगा, मतलब यहाँ प्लस था तो माइनस हो गया, माइनस था तो प्लस हो गया, ठीक है, माइनस का चार। अगली लाइन में होगा थ्री एक्स स्क्वायर, पहले इसको और तोड़ लेते हैं, ठीक है ना, थ्री एक्स स्क्वायर तो three into x into x लिख सकते हैं आप। चार एक्स को क्या लिखेंगे, two into two into x लिखेंगे, तीन एक्स को क्या लिखेंगे, तीन इंटू एक्स लिखेंगे, और चार को क्या लिखेंगे, दो इंटू दो, ठीक है। अब आप देखिए कि कॉमन क्या है, यहाँ भी एक्स है और यहाँ भी एक्स है, ठीक है, और तो कुछ मिल नहीं रहा, तो आप एक्स कॉमन लीजिए, तो यहाँ तीन बचेगा और ये एक्स, तीन एक्स बचेगा माइनस, अब एक्स कॉमन लिए थे तो दो दूनी चार बच जाएगा, ठीक है। इनमें इनमें देखिए क्या कॉमन है, यहाँ तीन है, यहाँ नहीं, यहाँ एक्स है, यहाँ नहीं, यहाँ दो है, यहाँ नहीं, कुछ भी कॉमन नहीं, तो आप प्लस का वन कॉमन ले लीजिए, तो ये तीन एक्स बचेगा और माइनस दो दूनी चार, पूरा का पूरा ये बच जाएगा जो है।
ठीक है। अब तीन एक्स माइनस चार, तीन एक्स माइनस चार आपको कॉमन दिख रहा होगा, तो आप थ्री एक्स माइनस फोर ले लेंगे कॉमन, तो क्या बचेगा, इसके बाहर एक्स और इसके बाहर प्लस वन, तो एक्स प्लस वन और तीन एक्स माइनस चार, इतना ही आपका आंसर हो जाएगा। अगर आप अपने को बुक में देखते हैं आंसर शीट में, अगर ये यहाँ दिया ये यहाँ दिया तो उससे कोई फ़र्क नहीं, डाउट नहीं करिएगा, क्योंकि थ्री इंटू फोर हो या फोर इंटू थ्री हो तो ये हमेशा ट्वेल्व ही आएगा, इसमें कोई अंतर नहीं होगा। तो इस तरह से आपका गुणनखंड होगा और इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कर लेंगे। उम्मीद है आज की वीडियो में जो भी क्वेश्चन कराए गए आपको सब समझ में आ गए होंगे और आप इसका रिवीजन करिएगा, ठीक है ना, अच्छे से देख लीजिएगा, एक दो बार वीडियो को देखेंगे आपको ज़रूर समझ में आएगा। और लास्ट में आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि गुरुदक्षिणा के रूप में आप वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा, ऑल पर रखिएगा जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे, और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना नहीं भूलिएगा, ठीक है ना। Thanks for watching, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का, थैंक यू वेरी मच.